जैसे श्री कृष्ण विश्वास को दृढ़ करते हैं, वैसे ही hacking डिजिटल सुरक्षा को अधिक दृढ़ बनाती है। हैकर्स डिजिटल रणनीति के महारथी हैं जो हमारे डेटा और नेटवर्क को सुरक्षित रखते हैं। नमस्कार, मैं हूं Anil यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। तो सबसे पहले मैं आप सबको एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूं कि नीट रूट्स पर पहली बार हम लॉन्च करने वाले हैं नीट साइबर सिक्योरिटी ट्रेनिंग, जहां पर आपको साइबर सिक्योरिटी और Ethical Hacking की basic to advance practical skill development training दी जाएगी। तो इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबके साथ एक स्टोरी शेयर करना चाहता हूं, जिसमें दिव्या और अनीता दो लड़कियां थी जो देश के अलग-अलग जगहों में रहती थी। दिव्या एक छोटी शहर में रहती थी और अनीता एक रिमोट गांव में रहती थी। वो दोनों तेज दिमाग रखने वाली छात्राएं थीं, लेकिन उनको ट्रेडिशनल क्लासरूम में पढ़ना मुश्किल लगता था। वो दोनों इंट्रोवर्ट थी और उनके कोई दोस्त भी नहीं थे। एक दिन दिव्या के स्कूल ने एक डिजिटल लाइब्रेरी का यूज करना शुरू कर दिया, जिससे दिव्या को इंटरनेट की हेल्प से अपने डाउट्स क्लियर करने और नए चीज़ें सीखने का मौका मिला, जिसकी वजह से दिव्या सभी सब्जेक्ट्स में टॉप करने लगी और उसने ऑनलाइन कुछ नए दोस्त भी बना लिए। अनीता भी डिजिटल लाइब्रेरी का यूज करना सीख चुकी थी। वो भी इंटरनेट का यूज करके अलग-अलग संस्कृति और जीवन के बारे में सीखने लगी थी। उसने भी ऑनलाइन कुछ नए दोस्त बना लिए थे। डिजिटल लाइब्रेरी ने दिव्या और अनीता को एक नई जिंदगी का एहसास कराया। उन्हें पता चल चुका था कि इंटरनेट का यूज करके कुछ भी सीख सकते हैं और पूरी दुनिया के लोगों के साथ जुड़ सकते हैं। उन्हें फ्यूचर के बारे में जानने का उत्साह हुआ और वो इंटरनेट के बारे में और अच्छे से जानने के लिए रिसर्च करने लगी, जहां पर उन दोनों को डार्क वेब के बारे में पता चला। डार्क वेब नॉर्मल लोग अच्छे से यूज नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है और यही चीज उन दोनों के साथ भी हुआ। उनके सारे पर्सनल डिटेल्स, सारे प्राइवेट पिक्चर्स सब कुछ लीक हो गए और उन दोनों को पता भी नहीं था आखिर ये सब कैसे हुआ और किसने किया। जल्द ही दिव्या को अनजान मैसेजेस आने लगे और कुछ लोग उसको ब्लैकमेल करने लगे, जिसकी वजह से दिव्या मेंटली हैरेस्ड हो चुकी थी और ये सब दिव्या के पेरेंट्स को नहीं पता था। बट एक दिन दिव्या के मॉम को पता चल गया और वो लोग पुलिस के पास गए और पुलिस ने उन हैकर्स को पकड़ लिया, जिसके बाद दिव्या ये सब चीज़ों से मेंटली डिस्टर्ब हो गई थी और उसने थेरेपी का हेल्प लिया और वो इन सब चीज़ों से रिकवर होने लगी। उसके बाद वो इंटरनेट को सुरक्षित तरीके से यूज करना सीखने लगी। दूसरी तरफ अनीता का हाल भी कुछ इसी तरह था। उसको भी ब्लैकमेल किया जा रहा था और वो भी मेंटली डिस्टर्ब हो गई थी। वो बहुत ही रिमोट एरिया से आती थी और उसके पेरेंट्स भी उतने एजुकेटेड नहीं थे कि उसकी मदद कर सके और ना ही कोई और उसकी मदद कर सकता था, जिसकी वजह से वो मेंटली हैरेस्ड हो चुकी थी और इन सब चीज़ों से परेशान होकर आखिर में उसने अपनी जान ले ली। तो आप लोग सोच रहे होंगे आखिर मैं ये स्टोरी आप सबके साथ क्यों शेयर कर रहा हूँ। दरअसल ये स्टोरी नहीं, ये एक्चुअल घटना है जो आजकल बहुत सारे लोगों के साथ घटती है, जिससे आप समझ सकते हैं इंटरनेट जितना बड़ा वरदान है उतना ही बड़ा अभिशाप भी है। और मैं आप सबको बता देता हूं कि किस तरह से इस फील्ड को चूज करके आप अपने डिजिटल कैरियर को बूस्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, दुनिया की जितनी भी कंट्रीज हैं वो साइबर सिक्योरिटी को लेकर परेशान है, क्योंकि उनको अच्छे से पता है कि ये टाइम डेटा और इन्फॉर्मेशन का है। आजकल हर एज के लोगों के पास कोई ना कोई डिजिटल डिवाइस होता ही है और हम सब अच्छे से जानते हैं कि आज के टाइम में इंटरनेट हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। जिस तरह से इंटरनेट के फ़ायदे हैं उसी तरह से इंटरनेट के नुकसान भी हैं। आप उस स्टोरी के माध्यम से जान सकते हैं कि इंटरनेट कितना खतरनाक हो सकता है। वैसे अगर कोई नॉर्मल क्राइम करता है तो उसको पकड़ने के लिए बहुत सारे पुलिस और आर्म्ड फोर्सेस होते हैं, बट डिजिटल क्राइम्स का क्या? उसके लिए तो सफिशियंट साइबर आर्मी किसी भी कंट्री के पास नहीं है, जिससे आप इंश्योर हो सकते हैं कि आप ये कोर्स करने के बाद इस आर्मी को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने और अपने चाहने वाले सबको डिजिटली सेव कर सकते हैं। और मैं आप सबको बता देता हूं कि इस फील्ड में एंटर करने के बाद आपको कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं और आप कितनी अर्निंग्स कर सकते हैं। सबसे पहले गवर्नमेंट जॉब्स देख लेते हैं। तो जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ रहा है उसी तरह दुनिया की सारी कंट्रीज साइबर सिक्योरिटी पर फोकस कर रही है, जिसकी वजह से साइबर सिक्योरिटी जॉब्स इंक्रीज हो रहे हैं। एंड सेकंड थिंग, आप फ्रीलांसिंग या फिर खुद की कंपनी ओपन करके अर्न कर सकते हैं। और अब मैं इस फील्ड की पोस्ट और सैलरीज के बारे में बता देता हूं। जैसे कि साइबर सिक्योरिटी एनालिस्ट की average salary six to seven LPA, security architect की seventeen to twenty two LPA, chief information security officer की 23 एलपीए, Ethical Hacker की seven LPA, cyber security manager की 23 लैक्स पर एनम होती है और ये टाइम के साथ इंक्रीज होती जाती है। और अब मैं आपको अपना इंट्रो दे देता हूं। मैं हूं Anil Yadav, cyber security analyst, penetration tester, certified ethical hacker. और आपसे जितनी भी वीडियोस आएंगी उन सारे वीडियोस के अंदर आप मुझसे ही सीखोगे। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि इस कोर्स का फी कितना होगा। तो नॉर्मली अगर आप इस कोर्स को परचेस करते हैं तो मैक्सिमम एक लाख और मिनिमम टेन के तक पड़ सकता है। तो मैं आप सबके डाउट्स क्लियर कर देता हूं कि नीट रूट्स पर यह कोर्स बिल्कुल फ्री है, लेकिन आप लोगों को इस कोर्स के लिए अपना टाइम और इफोर्ट पे करना होगा। सो लर्नर्स, अब जान लेते हैं आखिर हम इस कोर्स में क्या-क्या सीखने वाले हैं और इस मॉड्यूल में हम क्या-क्या जानने वाले हैं। तो इस मॉड्यूल में हम कवर करने वाले हैं साइबर सिक्योरिटी को, उसके बाद हम जानेंगे सीआईए मॉडल, उसके बाद हम जानेंगे ब्लैक हैट और व्हाइट हैट hacking के बारे में, उसके बाद हम जानेंगे पेनिट्रेशन टेस्टिंग के बारे में, और उसके बाद हम मूव करेंगे नेक्स्ट मॉड्यूल में, जिसके बारे में मैं आपको इस मॉड्यूल के लास्ट वीडियो में बता दूंगा। बट अभी हम जान लेते हैं कि आखिर हमारे पास क्या-क्या होने वाले हैं।
और हम क्या-क्या आगे सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि हमारे पास 20 मॉड्यूल्स होने वाले हैं, जिसके अंदर हम सीखने वाले हैं information gathering, scanning, vulnerability analysis, gaining access, maintaining access, clearing logs. तो सबसे पहले हम जानेंगे हम जिस पर अटैक करने वाले हैं उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे, उसके बाद स्कैन करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे कोई बग है या नहीं है जिसकी हेल्प से हम उसमें इंटर कर सकें या उसका एक्सेस पा सकें। उसके बाद हम जानेंगे कैसे खुद को एनोनिमस रख सकते हैं। उसके बाद हम सब कुछ क्लियर कैसे करना है वो जानेंगे। सो गाइज, अब मैं आप लोगों को अपनी एक खास बात बताना चाहता हूं कि मैं आप सबको यहाँ पर नॉर्मल वे में नहीं पढ़ाऊंगा। हम यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में पढ़ने वाले हैं। नो इंटरेक्शन लाइक टीचर और स्टूडेंट। हम यहाँ पर as a friend, as a भाई लोग की तरह पढ़ने वाले हैं। और आगे इस फील्ड के अंदर आप देखेंगे सारी चीज़ें जो भी आपको सीखनी है वो मैं कैसे आपको माइथोलॉजिकल स्टोरीज और डेली लाइफ एग्जाम्पल्स की हेल्प से सिखा देता हूँ। सो गाइज, अब आप रेडी हो जाइए अपने कैरियर को डिजिटली बूस्ट करने के लिए और खुद को और अपने वेल विशर्स को डिजिटली सेफ और सिक्योर करने के लिए। तो अब मैं आपको बता देता हूं कि आप कैसे हमारे कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं और आप कहां पर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और आप इस कोर्स को कैसे इनरोल कर सकते हैं। तो इस कोर्स को एनरोल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, सिंपली हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर देना है ताकि आने वाली सारी वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। तो अब हम जान लेते हैं आखिर आप कैसे हमारे कम्युनिटी को एक्सेस कर सकते हैं। तो आपको हमारे कम्युनिटी में ज्वाइन करने के लिए कुछ नहीं करना है, सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए और हमारे Telegram Community को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और अपने प्रोग्रेस को शेयर कर सकते हैं। सो गाइस, ये था हमारा आज का ओरिएंटेशन सेशन और अगली वीडियो में हम साइबर सिक्योरिटी को डीप वे में समझेंगे। तो आप सब रेडी हो जाइए अपनी लाइफ को डिजिटली एडवांस करने के लिए और साइबर सिक्योरिटी के फील्ड में अपना कैरियर बनाने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नया लेकर। Stay tuned, stay secure, thank you.